Hello Friends, Welcome to Sheetal's Kitchen बच्चो का फेवरेट है डोरे मोन और डोरे मोन का फेवरेट है डोरा केग तो एक बार बच्चो के लिए डोरा केग तो बनाना बनता ही है तो आज हम बनाएंगे डोरा केग तो ये बच्चो को बहुत पसंद आएगा और बहुत इजी ली तैयार होगा तो डोरा केग बनाने से पहले प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बैल आइकन पे क्लिक करें तो डोरा केग बनाने के लिए मैंने लिया है ये एक कप मैदा ये मेजरिंग कप हैं तो ये है एक कप मैदा और ये है आदा कप चीनी पाउडर ये चीनी को मैंने ग्राइंड कर लिया था और अब इसमें जाएगा वन फॉर्थ कप मिल्क पाउडर और अब हम इसमें एड करेंगे एक चमच हनी हनी डालना ओप्शनल है डोरा केक में हनी डलता इसलिए मैं डाल रही हूँ उसमें एक चमच हनी अब इसमें जाएगा वन फॉर्थ इस्पून बेकिंग सोडा बेकिंग सोडा डालने के बाद अब हम इसमें एड करेंगे वनिला एसेंस वनिला एसेंस से जो इसका टेस्ट है तो आब हम इसमें एड़ करेंगे एक चम्मच वनीलाएसेंस , अब ये एसेंस मिलाने के बाद हमें इस सब को बहुत अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे , अथ्चे से मिक्स करने के बाद करना हैज तोड़ा थोड़ा दूद मिलाते एकदम बहुत सारा दूद नहीं मिलाई वरना बैटर हमारा पतला हो जाएगा तो थोड़े थोड़े दूद के साथ आप देख सकते हैं इस तरह का हमें बैटर चाहिए बिल्कुल परफेक्ट चाहिए तो बैटर रेडी हो गया है एक तरफ मैंने चला दिया है अपना गैस पे अब हमें क्या करना है इसमें हलका सा इसको ग्रीज कर लेंगे वैसे तो नौनिस्टिक पैने ज़रुद नहीं है लेकिन फिर भी एक बार इसको ग्रीज करके अच्छे से कर लिया मैंने वाइप तो इसको अच्छे से वाइप करने के बाद यहां पर सबसे इंपोरेंट चीज है अब हमने लिया है वन फोर्थ कप अपना बैटर और इसको हमें एक ही जगे सारे बैटर को गिराना है और बिना इसमें कोई भी स्कून नहीं टच करनी है इसको सिर्फ एक ही जगा बीच में हम पूरा बैटर उपने आप में फैल जाएगा और पूरे जितने भी हमारे डॉरा केक तैयार होंगे वो सेम साइस के तैयार होंगे तो बैटर को किसी भी स्पुन की हैल्प से हमें टच नहीं करना है सिर्फ गिराना है अब इसको गिराने के बाद हमें इसको एक बार कवर कर और ये कुछ ही सेकिंड में रेडी हो जाएगा आप देख सकते हैं हलका हलका सा उपर बबल्स आ रहा है तो डोरा केक तैयार हो रहा है अब इसको हम पलट देंगे और हलका सा दूसरी सैट से भी इसको सिखने के लिए कुछ सेकिंड के लिए छोड़ देंगे ये देखिए एक चेक इसको सिखने में बहुत जाजादा टाइम नहीं लगता है ये कुछ ही सेकिंड में रेडी हो जाता है तो आना में और जितना आपको पलट अपन शोलड़ भी तैयार हो है तो इसी तरह से सैंने अपना दूसरा डाल लेते हैं बैटर इसको भी सेम एक ही जगे हमें सारा बैटर डालना है पहले की तरह और इसको बिल्कुल टच नहीं करना है किसी भी स्पून से यह अपने आपी सेम साइस ले लेंगे तो हमें सेम साइज के ही सारे डोरा केक चाहिए, इसलिए हमें इसको टच नहीं करना है, ये भी एकदम ऐसे ही रेडी हो गया है, तो डोरा केक हो गया है हमारे सारे रेडी, ये देखें, डोरा केक हमारे सारे रेडी हो गया है, एकदम फलफी तैयार हुए है, अब इसमें क्या यह फुर्वर तो फ्लेवर भी लगा सकते हैं लेकिन मैंने यह लगाइ इसमें चोक्लेट सिरप अब दूसरी ही डॉरा केक में भी सेम ऐसे चोक्लेट सिरप लगांगे, इसको ब्रेडी कर लेंगे डोरा के बहुत इजी तयार होते हैं और बहुत जल्दी से ही तयार हो जाते हैं तो एक बार तो बच्चों के लिए बनाने बढ़नते ही हैं यह देखें इसके उपर हम इसको सेट कर लेंगे और सच में ये बच्चों को बहुत पसंद आते हैं बच्चे एकदम खुश हो जाएंगे एक बार आप इस रेसिपी को ट्राइ करें घर में अपने बच्चों को खिलाएं तो अगर ये रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें नेक्स वीडियो पे मिलते हैं तब तक के लिए बाई बाई और टेक केर प्लीज चैनल को खिलाएं